राइपुर के उद्योगिक शेत्र सिल्तरा सित ग्रीन पैट्रो कमपनी में उस समय हड़कम्प मच गया जब ओइल टेंक में ब्लास्ट हो गया आग इतनी भयंकर थी कि सो फीट तक आग की लपटे उठी आग ने पूरे परिसर को देखते ही देखते अपनी चपेट में ले लिया वही कमपनी के परिसर में भढ़की आग को दूसरे इलाकों में बढ़ने से रोकने के लिए आसपास के कारखानों को अलर्ट पर रख दिया गया प्रशासन ने आग दूसरे इलाकों में नाफैले को लेकर तुरंत प्रभाव से ठोस प्रबंद भी कर दिये बताय जा रहा है कि ग्रीन पेट्रोर रिफाइन पेट्रोलियम बनाने का सैयंत्र है शाम को यहां एक टेंकर खाली हुआ वे ओल टेंक के पास ही खड़ा था तब ही उसमें आग लग गई जब तक कर्मचारी उस पर काबू पाने की कोशिश करते आग ओल टेंकर तक पहुँच गई ओयल टेंक में आग लगने के बाद करमचारी वहां से जान बचा कर भाग गए थोड़ी देर में टेंक में एक के बाद एक कई ब्लास्ट हुए और आग पूरे परिसर में फैल गई सुचना के बाद रायपुर्ट से फायर ब्रिगेड और पुलिस की दरजनों टीमों को रवाना किया गया आपको बता दे कि गनीमत रही कि इस हाथसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है सुचना मिलने पर दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया यहां आपको बता दे कि धमाकों की आवाज इतनी तेज थी कि कई गाओं तक उसकी आवाज सुनाई दी बताते चले कि आग इतनी भयंकर थी कि आग की लपटें काफी दूर तक दिखाई दे रही थी इतना ही नहीं धमाकों की आवाज तो कई गाओं तक पहुंची इस हाथसे को लेकर अफरा तफरी मच गई साथ ही लोगों में देहशत फैल गई ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद झारि मैं harदा तक लेखा सक्टाइब करता तक हैंने वाद भी नहीं रह तक हमारी आवाज तक ब करें देग्ट साथ बल जजकि का फिर रह तक बढ़ को बढ़ाया जल सक्तूने ड़का झाल करें हैंने वाद